रहे हैं कि वहां पे इसराइल और हमास और इसराइल एंड पैलेस्टाइन के दरमियान क्या चल रहा है। लेकिन एक और बहुत बड़ी डेवलपमेंट हुई है जिसमें इंडिया फिर ग्लोबल लाइमलाइट में आ गया है। रिसेंटली अभी कनाडा इंडिया मामलात जो थे वो थोड़े थमे ही थे, और बल्कि मैं देख रहा था कि इंडिया ने जो है वो कैनेडियंस के लिए जो वीज़े हैं वो दोबारा खोल दिए। कतर ने आज सुना है कि आठ इंडियंस को डेथ सेंटेंस दे दी है फॉर स्पाइंग। आप क्या समझते हैं ये कितना बड़ा डिप्लोमेटिक सेटबैक है? आ, क्या इंडिया इस डिप्लोमेटिक क्राइसिस से बाहर आ सकेगा? क्योंकि और वो भी नेवी के लोगों को, और वो भी जो चार्जेस हैं वो स्पाइंग के हैं। इट मींस के उन्होंने जो कोर्ट्स होती हैं अमूमन थोड़ी सज़ा देती है, लेकिन डेथ सेंटेंस तो हाईएस्ट पनिशमेंट होती है। आप क्या देखते हैं, कतर इंडिया ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हो सकते हैं, या क्या आप देख सकते हैं कि इंडिया जो है वो अरब फ्रेंड्स के ज़रिए या वेस्टर्न फ्रेंड्स के ज़रिए कतर को अलोर करने की कोशिश करेगा कि वो इसमें जो है वो मर्सी करें? आप इसको कैसे देखते हैं? पहले इस पे ज़रा आज बात करें।
चीमा साहब, मिडल ईस्ट के अंदर जिस तरह का उनका जुडिशल सिस्टम है वो दुनिया से अलग है बिल्कुल ही। अगर देखा जाए उनका, जिस तरह आपने देखा होगा कि सऊदी अरेबिया और दूसरे मुस्लिम ममालिक के अंदर जिस तरीके से हार्श सजाएं दी जाती हैं बिलखसूस फॉरेनर्स को, फॉरेनर्स को आपने देखा होगा कि वहां पे हर जुमे वाले दिन सऊदी अरेबिया के अंदर लोगों के हाथ काटे जाते हैं, गर्दनें उतारी जाती हैं, लेकिन मेजॉरिटी जो होते हैं इमिग्रेंट, गरीब लोगों को। अमीर आदमी के लिए वहां पे सजाएं मुख्तलिफ किस्म की हैं, लोकल को जो जिनको कहते हैं अपने सिटीजन के लिए अलग है। आ, लेकिन इतना आसान नहीं होगा इन आठ आर्मी ऑफिसर्स को सजा देना, इतना आसान नहीं होगा। मैं समझता हूँ ये एक आ, आ, मेरे ख्याल में तो कतर ने जो थोड़ा सा हवा लेने की कोशिश की है, आ, मेरे ख्याल में होगा ऐसा, इतना आसान नहीं है। धारा ग्लोबल टेक्नोलॉजीज एक प्राइवेट कंपनी थी जो कि उनके फोर्सेस को ट्रेन करते थे। ये सारे रिटायर्ड नेवल ऑफिसर्स थे जो कतरी, जिनका कॉन्ट्रैक्ट था कि कतरी फोर्सेस को ट्रेन करना वहां पे, और उन पर इल्जाम यह था कि उन्होंने इटालियन सबमरीन थी कोई, उसके बारे में मुखबरी की है इसराइल को। लेकिन देखें, मैं दुनिया के अंदर जहां भी अगर देखा जाए, क्योंकि मैं बहैसियत स्टूडेंट ऑफ लॉ, इसके ऊपर अपील के राइट्स होते हैं। दूसरा, अगर आपको अदालत के ऊपर एतमाद ना हो तो जो डिफेंडेंट होता है वो अपना वेन्यू चेंज की भी अपील कर सकता है। तो ये इतना आसान नहीं होगा। भारत इस जिस तरीके से डिप्लोमेटिकली स्ट्रांग है इस वक्त, जो उनकी फॉरेन पॉलिसी है, इतना आसान नहीं होगा कि इन आठ भारतीय शहरों को फांसी दे दी जाए, सजाए मौत दे दी जाए। It won't be that easy. लेकिन ये मेरे ख्याल में कतर जो है उन्होंने कोई अपनी मार्केटिंग करने के लिए ये स्टंट किया है। जिस तरह पहले वो फीफा कराया, अब उन्होंने मेरे ख्याल ये भी उन्होंने कहा चलें जी लोगों को अट्रैक्ट किया जाए, लेकिन बैकफायर करेगा। इतनी हार्श सजा देंगे, जब आप अनाउंस करेंगे जो बिजनेस कम्युनिटी होगी वो डर जाएगी।
लोग कतर में आने से कतराएंगे। लोग पहले ही देखा जाए तो अगर इन मिडल ईस्ट के ऊपर जो छोटी स्टेटें हैं, इस्लामिक कंट्रीज के ऊपर एक बहुत बड़ा स्टिग्मा है कि वहां पे विमेन जो है वो ऑप्रेस्ड हैं और हार्श कानून है। जिस तरीके से मैंने बताया कि वहां पे फन के तौर पे मैंने देखा वो एक वहां पे सऊदी अरेबिया के अंदर एक चौक है जहां पे लोग इस तरह खड़े होते हैं जिस तरह नेटफ्लिक्स पे मूवी देख रहे हैं तो लोगों के हाथ काटे जा रहे हैं, लेकिन ये एक सोसाइटी के अंदर एक खौफ पैदा हो जाता है। और दूसरा मेरे ख्याल में ये कतर को बैकफायर करेगा, ना सिर्फ बिजनेस कम्युनिटी डर जाएगी, लोग वहां पे जो दूसरे इमिग्रेंट आने से डर जाएंगे, जो जो टेक्नोक्रेट हैं वो आने से डर जाएंगे, साइंटिस्ट डर जाएंगे आने से। तो मेरे ख्याल में इसमें अभी मैंने देखा था जिसमें Bharat ने अभी तक कोई स्ट्रॉन्ग स्टेटमेंट नहीं दी अभी तक। मैंने उनकी फॉरेन ऑफिस के जो स्पोक्स पर्सन है उनकी मैंने देखी है स्टेटमेंट, सुना है उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, मैंने सुनी उसको, लेकिन कुछ उनका कुछ स्ट्रॉन्ग स्टैंड अभी तक नहीं था। लेकिन मेरा नहीं ख्याल कि कतर जो है वो इनको फांसी दे पाएगा। मेरे ख्याल मैं इस पे मेरा मेरी ओपिनियन तो यही है कि इसके ऊपर इंटरनेशनल लॉज जो हैं उनको डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी तो नहीं उनको आ सकेगी क्योंकि वो रिटायर्ड ऑफिसर्स थे, रिटायर लोग थे, वो सिविलियंस वाले लॉ उनके ऊपर लागू होगा। लेकिन फिर भी इतना आसान नहीं होता कि किसी दूसरे मुल्क के बाशिंदे को आप लोकल लॉ के जरिए आप, हाँ ये हो सकता है Bharat उनको कहे कि इनको डिपोर्ट करके आप Bharat भेजें और वहां हम उनको दोबारा ट्रायल करें और उनको।
लेकिन तारड़ साहब वो तो तब किया जा सकता है ना कि अगर जैसे आपने कहा डिप्लोमेटिक इम्यूनिटी होगी और वो वियना कन्वेंशन और लॉ ट्रीटीज के तहत आपने वो डॉक्यूमेंट्स एक्सचेंज किए हो, बंदे के बारे में बताया हो ये बंदा हमारा डिप्लोमेट है। तारड़ साहब इसमें आपने सही कहा कि इंडिया का डिप्लोमेटिक क्लाउड तो है, लेकिन लॉ इज लॉ। तो इसमें आपको क्या लगता है कि ये आ, मेरा नहीं ख्याल कानूनी तरी, तरीके से करना पड़ेगा और ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜੱਟ ਜੱਫਾ ਲਾਣਾ ਪੈਣਾ। तो ये you have to go beyond, जिसे कहते हैं ना यूजिंग गुड ऑफिसेज, ताकि आप वो कर सकें। आपको क्या लगता है विच वेस्टर्न और which Arab country could be a good office for India to communicate? Saudis ने तो कतर पे पहले ही जो आपको पता है बाइकआउट किया हुआ था। अमेरिका ही अमेरिका है, यहाँ से निकाल सकता है, लेकिन अमूमन तो इंडिया अमेरिका की सुनता नहीं है इतनी, आपको पता है। रशिया से तेल लेना हो, कनाडा के मामले में इंडिया ने अमेरिका की नहीं सुनी, तो यहाँ पे आके जो है आपको पता है कतर ने हमास की तमाम जो लीडरशिप है उसको रखा हुआ है, तो अमेरिकियों की ही इन्फ्लुएंस है। आपको क्या लगता है दोबारा जयशंकर को वॉशिंगटन जाना पड़ेगा? आपको क्या आपको क्या लगता है सर?
देखिए, आपने कहा कि हमास है, वैसे तो हमारे तालिबान भाईजान भी उधर ही फिर रहे हैं, अगर उनसे कहा जाए यार कि तुम थोड़े पैसे शैसे लेके इनसे बात करो तो वो भी हो सकती। लेकिन यहाँ पे मैं ये जरूर बताना चाहूंगा चीमा साहब, सात जो है वो इन, इन्होंने स्टेट्स ने, सात स्टेट्स जो है ये इन्होंने हाईएस्ट अवार्ड मोदी साहब को दिया है।
ये भी यहाँ बताना चाहूँगा। और बहरीन साथ है, बहरीन भी जो है वो इब्राहिम अकॉर्ड का भी हिस्सा है, अमेरिकन भी है, कतर के अंदर अमेरिका की जो है बेस भी मौजूद है, बहरीन में भी उनकी बेस मौजूद है। लेकिन उसमें मैं समझता हूँ कि it won't be that difficult मेरे ख्याल में। देखें इस्लामिक लॉज के हिसाब से अगर इस्लामिक लॉज हैं तो उसमें मर्डर के ऊपर भी जो है दे कर पैसे दे के तो आप माफी मांग कर आप उसमें से मर्डर में से छूट जाते हैं आप। इस्लामिक लॉ इतना सख्त नहीं है अगर देखा जाए उसको, उसमें गुंजाइशें मौजूद हैं। दूसरा अगर देखा जाए तो इस वक्त इंटरनेशनल कम्युनिटी सबसे पहले तो ये देखना शवाहिद देखना चाहेगी कि how guilty they are, what are the original facts जो कि अभी तक नहीं बाहर आ रहे हैं। अभी तक सिर्फ जो है वो एक सतही तौर पर थोड़ी सी इंफॉर्मेशन बाहर लीक हुई है, उसके फैक्ट्स जो थे किस तरीके से उन्होंने एस्पियोनाज किया है, उन्होंने कितना वायलेट किया है, और फिर उस ये भी देखा जाता है चीमा साहब कि उनकी जो इंफॉर्मेशन बाहर गई है उससे नुकसान कितना हुआ है, उससे माली नुकसान हुआ है, सिर्फ रिप्यूट खराब हुई है या उससे कुछ जानी नुकसान हुआ है, वो भी सजा देने के वक्त देखा जाता है कि जो इंफॉर्मेशन दी गई है उसका सोसाइटी को हार्म कितना हुआ है, उसकी बेस पे सजा का तो नौयत किया जाता है। तो मेरे ख्याल में जिस तरीके से इस वक्त अगर आप कनाडा जैसे मुल्क को जो है आप आप बैक फुट पे ले जा सकते हैं, तो कतर तो मेरे ख्याल में it won't be the big deal, law is law definitely, लेकिन इस वक्त ये अंदाजा आप रखें चीमा साहब कि they are dealing with the fifth largest economy of the planet at the same time. और दूसरा इस रीजन के अंदर जो इस वक्त साउथ चाइना सी के अंदर जो इस वक्त मामलात बन रहे हैं उसमें India Bharat is playing a vital role in there. और उसमें ना सिर्फ देखें अल्टीमेटली जस्टिन ट्रूडो ने भी बात सारी शुरू करके he admitted these both facts कि फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी और उनकी आजकल Bharat input into the South China conflict admit किया था जस्टिन ट्रूडो ने। तो अंडर गिवन these circumstances मेरे ख्याल में it won't be that difficult. Bharat has a has a leverage today, they have a upper hand in it. और देखें ये बातें सारी खुल के आती हैं। अभी इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस भी एक ऑप्शन मौजूद है, अगर Bharat वहां जाता है, डिप्लोमेटिक चीजें उसमें यूज करता है, अपना इन्फ्लुएंस यूज करता है, वहां डायस्पोरा Bharat का आपको पता ही आजकल मिडल ईस्ट और सारे ममालिक में उनका बहुत बड़ा इन्फ्लुएंस है भारतीय डायस्पोरा का, they are technocrat in every country matter of fact. तो उसमें मेरे ख्याल में इतना आसान नहीं होगा। अब मैं बल्कि चीमा साहब आज बल्कि बात ये करना चाहूंगा जो पहले हमने शुरू जिस पे किया, अभी तक बात तो सारी जो गर्मा गर्मी तो इसी रीजन में चल रही है, बल्कि इनके साथ ही कतर के साथ ही ओमान, जहां पे वो चाइनीज उनके साथ नेवल एक्सरसाइजेस कर रहे थे, जहां सिक्स वॉरशिप्स थे उनके, और उन्होंने चाइना ने उस पर डिसाइड किया कि they will remain in put जो कि अमेरिका को उस पर एतराज था। तो मेरे ख्याल में वो वो खित्ता वैसे ही इस वक्त गर्म है फ़लस्तीन की वजह से। तकरीबन कहते हैं पैंसठ सौ के करीब फ़लस्तीनी इस वक्त शहीद हो चुके हैं वहां पे, आ, लेकिन उनका अटैक जारी है। सबसे बड़ी बात अभी तक ये है कि इसराइल ने ग्राउंड इन्वेजन अभी तक शुरू नहीं की है। आ, वो बार हर हर रोज वो कहते हैं कि we are starting, we are prepared. Bibi Netanyahu जो है वो अपनी लेगेसी ये छोड़ना चाहते हैं, हालांकि उनको इसराइल के अंदर से काफी रिजेंटमेंट है कि ग्राउंड इन्वेजन नहीं होनी चाहिए। अमेरिका ने भी उनको वार्न किया है कि सितंबर सितंबर अलेवेंथ के बाद हमने जो गलतियां की थी आप वो गलतियां ना करें। आज फिर तालिबान वापस आ चुके हैं, बल्कि एक क्वेश्चन मार्क है कि आप अगर गाजा गाजा में जाके हमास को डिसमेंटल करते हैं, लेकिन फिर हमास को रिप्लेस कौन करेगा, ये भी एक क्वेश्चन मार्क है। और दूसरा, इस वक्त अगर देखा जाए तो चीमा साहब जो वहां पे टनल सिस्टम उन्होंने बनाया, सरप्राइजिंगली मैं समझता हूँ हमास ने जो 100 मिलियन डॉलर ईरान देता था, लगता सारे टनल्स पे वो खर्चते थे सारा, 1300 टनल्स है वहां पे, 500 किलोमीटर का नेटवर्क है अंडरग्राउंड इनका। मैं जब मजीद इसके बारे में पढ़ रहा था तो सरप्राइजिंगली होची मिन्ह जो कि वियतनाम के अंदर थे, जो 70 75 में आ, उन्होंने भी वहां पे वियतनाम को अमेरिका में डिफीट करने के लिए उनका टनल सिस्टम जो था उसका एक बड़ा रोल था। आज मैं समझता हूं इसराइल प्लान कर रहा है कि हम जाके वहां उसको उस पर पानी छोड़ें टनल्स में, लेकिन जो उनके हॉस्टेजेस हैं 200 के करीब वो भी सारे टनल्स में हैं, उनको इस वक्त डिफिकल्टी है। इस वक्त इसराइल हैज अ इसराइल को इस वक्त losing their propaganda campaign, they are losing on it. पहले दिन जब सात अक्टूबर को हमला हुआ था तो world was with Israel, but slowly gradually दुनिया अपनी खासकर सपोर्ट अपनी जो है वो चेंज करती गई। बिलखसूस अल अहली हॉस्पिटल के ऊपर जब अटैक हुआ और फिर एक बहुत हिस्टोरिकल चर्च के ऊपर जब अटैक हुआ तो उसमें लोगों के ओपिनियन चेंज हुई। ऑप्टिक्स जो बाहर आ रहे हैं, अभी रिसेंट एक और भी चीज होगी हुई है लेटली, आपने देखा होगा कि पचासी साल खातून जो है जो हॉस्टेज थी जब वो बाहर निकाली गई और उन्होंने आके भी हमास के बारे में अच्छे अल्फाज बोले कि they were respectful and they were taking care of them. तो इससे originally it has become very difficult for Israel. America के अंदर मैं जहां बैठा हूं चीमा साहब, कल कोलंबिया यूनिवर्सिटी और एनवाईयू ने भरपूर, बल्कि उन्होंने क्लासों का बाइकाट किया, बाहर निकल के स्टूडेंट्स ने एहतजाज किया। George Washington George Washington University Washington DC, उसके अंदर दीवारों के ऊपर लिखा हुआ है कि you have blood on your hands, और बड़ी massive campaign is already taking place. लेकिन इसमें एक जो सबसे ज्यादा अफसोस की बात यह है चीमा साहब, जो मुझे महसूस होता है इस वक्त, जिस जिस तरह हमारी वेस्टर्न सिविलाइजेशन सारी फैशन के तौर पर और पॉलिटिकल माइलेज गेन करने के लिए कीव जाते थे ये सारे।
बारी बारी। इसी तरह इन्होंने लाइन बना के इस वक्त इसराइल जा रहे हैं सारे। कभी जा रहा है फ्रांस का सदर जा रहा है, कभी जो बाइडन जा रहा है, ऋषि सुनक जा रहा है सर। आपने नोट किया कि अभी तक कोई भी वेस्ट, हमारा मुसलमान इस्लामिक कंट्री का कोई भी बंदा वेस्ट बैंक नहीं गया। हालांकि जंग तो शुरू गाजा में है ना, वेस्ट बैंक जा सकते थे ये, लेकिन एक भी इंसान अभी तक वहां नहीं गया। अभी तक 20 ट्रक जो कि कुछ भी नहीं, आटे में नमक के बराबर है एड के, अगर तो सोचा जाए 23 लाख लोगों के लिए 20 ट्रक इज नॉट सफिशिएंट, वो भी नहीं पहुंचे अभी पूरे तरीके से। और देखिए 2 बिलियन मुसलमान दुनिया में, और बातें करा लो ट्वीट। एक जो सबसे बड़ी मुसीबत है हमारे मुसलमान लौंडे लपाड़े चाहे किसी मुल्क के भी हों, ट्वीट का शौक है। और यार जिहाद ट्वीट पे नहीं होता, कोई पांच डॉलर उनके लिए भेज दो यार, कोई पानी की कोई छिक्का पानी का भेज दो यार, कोई एक केस पानी का भेज दो। तुम समझते हो ट्वीट पे जिहाद जिहाद करके वो फलस्तीनियों को सवाब पहुंच रहा है। मुझे लग रहा है कि फ्यूचर के अंदर इन्होंने नमाज भी ट्वीट पे पढ़नी है, इन्होंने रोजे भी ट्वीट पे रखने हैं, इन्होंने हज उमरा भी ट्वीट पे करना है, तो इस तरह तो नहीं होता ना चीमा साहब।
तारड़ साहब ये बताइएगा कि जो आपने कहा जॉर्ज वॉशिंगटन में, जॉर्ज टाउन में, कोलंबिया में,
एनवाईयू, हार्वर्ड का आपको पता ही है पहले,
हर जगह पे प्रोटेस्ट हो रहे हैं। आप अमेरिकी फॉरेन पॉलिसी को समझते हैं, आपने प्रेसिडेंट ट्रंप और रिपब्लिकन्स के साथ बड़ा काम किया है, कितना को असर पड़ता है इस तरह की जो जो कंपेन्स होती हैं? ये नॉर्मली कहा जाता है ये अमेरिका का लिबरल है, ये अमेरिका का लेफ्ट है जो बेसिकली बात कर रहा है, बड़े प्रोग्रेसिव और माइंड से सोचते हैं। इसका कितना को असर पड़ेगा कांग्रेस पे, स्टेट डिपार्टमेंट पे, व्हाइट हाउस पे, मीडिया पे, या कि ये भी एक अमेरिका की शक्ल है, बस बस इतना ही रहेगा ये?
नहीं, इसमें सिर्फ मैं देख कुछ भी नहीं है, सिर्फ एक फैशन है। मैं ये आपको बताता हूँ फैशन, उसकी वजह ये है, ये जो बच्चे सड़कों पे निकले हैं इनमें से ज्यादा ब्लैक लाइव मैटर के थे, वो बच्चियां चीख रही, उसका कुछ भी नहीं असर। कांग्रेस, मैं कहता हूं सबसे पहले चीमा साहब, मैं इस मुल्क के अंदर बैठा हूं, दुख के साथ कहूंगा, दुख के साथ, तेईस दिन हाउस का स्पीकर ही कोई नहीं था, तेईस दिन के लिए। कल पिक किया उन्होंने स्पीकर रिपब्लिकन माइक जॉनसन जिसका नाम है, कल तेईस दिन के लिए कोई स्पीकर नहीं था। चौदह कैंडिडेट थे, चार दफा पोल हुए हैं, चार दफा पोल। और सबसे बड़ी, मैं मैं आज आज आप मेन के अंदर आज शूटिंग एक बंदे ने मारा है, उसने बाईस लोग मार दिए हैं। पहले वो बॉलिंग एली में गया, फिर उसके बाद एक क्लब में गया, उसने बाईस बंदे कल मार दिए, साठ के करीब जख्मी। आज सुबह मेरी किसी से बात हो रही थी, तो उसने कहा यार ये बंदे करते ही कुछ नहीं है यार, हमारे लेजिस्लेशन बड़ी फेल होगी। मैंने कहा नहीं, अपने मतलब की चीजें फौरन कर लेते हैं। अभी 105 बिलियन यूक्रेन के लिए और इसराइल के लिए उन्होंने बिल पास करना, वो रात के टाइम हो जाना, एक एक सेकंड के अंदर पास हो जाएगा।
अगर नहीं होना कुछ तो जनरल मैसेज के लिए कुछ नहीं होना, मेरे मेरे लिए कुछ नहीं होगा, मेरी जिंदगी डजंट मैटर फॉर दैम। अपने मतलब के काम सारे करा लेते हैं, फौरन बिल पास हो जाते हैं, इकट्ठे हो जाते हैं सारे, क्योंकि ये वही है, वो ये वही नारा है जो डोनाल्ड ट्रंप साहब लगाते थे कि I want I will drain the swamp. ये हमारा सिस्टम स्वाम्प बन चुका है चीमा साहब। इस अमेरिका का हर सिस्टम इतना पुराना हो चुका है कि टोटल इंफ्रास्ट्रक्चर और सोसाइटी इज कोलैप्सिंग, कोलैप्स कर रही है। खासकर बिलखसूस जमहूरियत, डेमोक्रेसी बिल्कुल doesn't exist in this country at all period, और फ्यूचर भी इसका कोई नहीं। इस वक्त अगर देखा जाए तो टोटल डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस सिर्फ एक टास्क है उसके पास कि किस तरीके से डोनाल्ड ट्रंप को इलेक्शन से रोका जाए। तीन साल इन्होंने कोई केस उसके खिलाफ नहीं बनाया, तीन साल। जिस दिन उसने कैंडिडेसी अपनी अनाउंस की है, जब उसकी रेटिंग ऊपर आ रही है, पूरा एफबीआई और जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है घेरा डाल लिया उन्होंने इस वक्त टोटल। और हमारी इंटेलिजेंस कम्युनिटी, उनको एनवायरमेंट उसका सब्जेक्ट दिया गया है कि आप एनवायरमेंट के पीछे जाएं। आप चीमा साहब, आज मैं आपको छोटा सा और बात, बीइंग कंजर्वेटिव बीइंग ए कंजर्वेटिव, एक और चीज बता, आज जो कुछ भी दुनिया में हो रहा है अमेरिका के लिबरलिज्म की वजह से हो रहा है। मैं उसके आर्गूमेंट दूंगा सपोर्टिंग। उसका आर्गूमेंट ये है कि चीमा साहब इन्होंने तेल बंद किया है अपना, इन्होंने तेल प्रोड्यूस बंद कर, कर, कर दिया अमेरिका ने, रिस्ट्रिक्शन लगा दी। उसके बाद क्या उसका इंपैक्ट हुआ दुनिया के अंदर? तेल की प्राइसें बढ़ गई। तेल की प्राइसें बढ़ने से कौन से ममालिक ने फायदा उठाया? रशिया और ईरान ने खुल के पैसा बनाया, और उसी पैसे से रशिया ने यूक्रेन की जंग लड़ी है और यूरोप को घेरा डाल लिया। उसी पैसे से ईरान आज जो कुछ कर रहा है, इस वक्त ईरान इतना स्ट्रांग है इराक के अंदर, सीरिया के अंदर, लेबनान के अंदर, अब यमन के अंदर। आपको पता होना चाहिए कल परसों यमन से मिसाइल मारे उन्होंने। तो इन सारे ममालिक को, ईरान को जिसको अभी दो हफ्ते पहले छह बिलियन डॉलर दे रहे थे, इनके अपने हालात इतने खराब हैं। Jack Sullivan national security adviser, उसकी तीन हफ्ते पहले की स्टेटमेंट है कि Middle East is so calm, हर तरफ यूथोपिया बन चुका है। देखिए हमारी पॉलिसीज कितनी काम है। छह बिलियन का गिफ्ट भेज दिया ईरान को, स्वाप कर लिया, कहते हैं ईरान वो लबी डबी हो गए उधर। आज अंदाजा लगाएं कि जब ये डोनाल्ड ट्रंप से इससे पहले ट्रंप बाइडन से पहले उनके फॉरेन रिजर्व चार बिलियन थे, आज 77 बिलियन है उनके। साढ़े चार लाख बैरल पर डे वो पंप करते थे ईरानी सैंक्शंस की वजह से, आज वो three million barrel per day pump कर रहे हैं। तो चीमा साहब ये सारा, और दूसरी बात बताता हूं, हर चीज अपने मुंह पे पड़ रही है। हर मिसाइल जो चल रहा है हमास की तरफ से, हिजबुल्लाह की तरफ से, उसके ऊपर एड्रेस अमेरिका का लिखा है। किस तरीके से? जो मिसाइल आपने यूक्रेन को दिए वो सारे उन्होंने ब्लैक मार्केट में बेचे। जो मिसाइल आप तालिबान के लिए छोड़ के गए उन्होंने, क्योंकि आपने उनको कैश बंद कर दी, सैंक्शन, उन्होंने भी सारे बेच दिए।
तो ये दर हकीकत जब आप लीडरशिप का फुकदान होता है, जब जब चीमा साहब लीडरशिप, लीडर ये पचास साल सियासत में रहने से आप लीडर नहीं बन जाते। इस वक्त जो बाइडन को बिल्कुल कोई पता नहीं है कि वो क्या कह रहा है। मैं हैरान हूं कि बीबी नेतन्याहू के सामने बैठे थे, एक एक लफ्ज उसके हाथ में चिट थी जो पढ़ रहा था जो बाइडन, एक एक लफ्ज पढ़ रहा था, उसको कुछ पता नहीं है। नीचे पीछे से सर ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਪਿੱਛੋਂ ਓਬਾਮਾ ਲਿਖ ਕੇ ਦਿੰਦਾ, ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਚਲੇ ਜਾਓ ਇਜ਼ਰਾਈਲ ਤੇ ਉੱਥੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਰਨਾ ਕਿ ਰੋਟੀ ਜਹਾਜ਼ 'ਚ ਹੀ ਖਾਣਾ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਪਾਣੀ ਨਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਪੀਣਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਿਸ਼ਾਬ ਆ ਜਾਏਗਾ।
ਸਾਡਾ ਨਵਾਜ਼ ਨਵਾਜ਼ ਸ਼ਰੀਫ ਵੀ ਇੰਜ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ।
ਤੇ वो मेरा मकसद चीमा साहब इस तरह भी कभी मुल्क चले। और ऐसी कौम है, मैं अब अब, अब इन्होंने आज आज क्या होना, सारा दिन सीएनएन ने आज ना गन कंट्रोल के पीछे सारा दिन गुजारना है, क्योंकि कल वो बंदे ने मेन में मार दिया सारा कुछ। ये नहीं देखना कि वो तीन हफ्ते वो बंदा ज़हनी तौर पे बीमार है, उसके ऊपर अठारह पर्चे हैं पहले, पुलिस रिस्पॉन्ड नहीं करती क्योंकि पुलिस डिफेंडिंग पुलिस, आपने मूवमेंट चला के पुलिस को, लॉ एनफोर्समेंट को आपने डिमोरलाइज कर दिया, और जो डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस है उसको पोलिटिसाइज करके वो सारा उसका काम आपको डोनाल्ड ट्रंप और रिपब्लिकन्स को, हमारे ये मोहतरम जो बुजुर्ग हमारे प्रेसिडेंट है, वो रिपब्लिकन को कहते हैं they are home grown terrorist. जब आप दूसरी पार्टी को खुल के कहें कि दे टेररिस्ट हैं, तो ये जमहूरियत किस चीज के नाम है? फिर यही होगा ना जिस तरीके से काबुल से। और मैं एक और बात चीमा साहब, मैं हमेशा कहता हूं, अमेरिका का डूम्स डे वो था जब द फॉल ऑफ काबुल, उसी दिन डी डॉलराइजेशन भी शुरू हुआ था। और जिस दिन ये काबुल से भागकर आए थे अपने बच्चों की डेड बॉडियां लेके, दो प्रेसिडेंट फौरन भागकर यहां आए थे, एक साउथ कोरिया का और एक जापान का। उन्होंने कहा था कि we are your allies, but if अगर आप अपने आप को प्रोटेक्ट करने की सलाहियत नहीं रखते तो हमें इजाजत दो, हम एटॉमिक बम बना लें। उस वक्त America lost their credibility all over the world. फिर आप देख लें, मैं इसके और बता इनका, जिस तरह मैंने कहा तीन हफ्ते पहले तो जैक सुलिवन जो एनएसए है उसने कहा था जी देखें मिडिल ईस्ट कितना काम क्वाइट हो गया। दूसरा मैं ये हमेशा आल ऐलान कहता हूं कि फाइव आई जो था और वो सीआईए और सारे और मुसाद सारे, ये वो कनाडा का प्लम्बर था, वो उसके पीछे पड़ रहे हैं निजर के। उधर हमास ने देख ले तैयारी करके कितना खूबसूरती से टकावा इनको सारा कर दिया। ये तो उनके हालात है। जब प्रायोरिटीज चेंज कर लें आप, जब लीडरशिप ही खत्म हो जाए, जब वो डोनाल्ड ट्रंप ने कहा था ना ये ये अब हमारी इनोवेशन खत्म, अठारहवीं सदी से लेकर आज तक अमेरिका की स्ट्रेंथ ये थी इनोवेशन, हर चीज में इनोवेशन होती थी, एक एक प्राइड होती थी हर चीज में, tallest building, first in everything, the largest thing. अब वो खत्म हो गया। अब वो उनको बता दिया कि ओबामा साहब आके उनको कह गए थे कि you have been on a world stage for so long, now is your time to sit back and relax and let China shine, let China shine. और चाइना शाइन कर रहा है, करेगा वो। उसकी वजह यह है, अभी इलॉन मस्क ने रिसेंटली महीना पहले कहा था कि मेरी फैक्ट्रियां चाइना के अंदर 24/7 चल रही हैं और American they are trying to find an excuse not to show up to the work. Cheema साहब, मैं जिस वर्क प्लेस पे मेरे ऑफिस के अंदर मुसलसल बच्चे बच्चे क्या अमेरिकन रोजाना रिजाइन करते हैं, लिख के जाते हैं, it's too much work, it's a lot of work. और एक और ट्रेंड इस वक्त चल रहा है कि आके दो महीने काम करते हैं, रिजाइन देते हैं जाके उनको, क्योंकि साल डेढ़ उनको अनएम्प्लॉयमेंट मिल जाती है। घर में बैठ के सारा दिन नेटफ्लिक्स जो है वो चेंज करते हैं उस पर। और दूसरा चीमा साहब, बल्कि नेटफ्लिक्स से याद आया, छोटी सी बात थी कि सुना है इमरान खान साहब भी आजकल नेटफ्लिक्स उन्होंने लगवा लिया है, उस पर सारी पुरानी सीरीज देख रहे हैं और गवर्नमेंट के खर्चे पर साइकिल भी उनको मिल गया। ढाई लाख का उन्होंने पहले साइकिल लेके भेजा, तो जो इमरान खान साहब ने कहा नहीं ये मैं नहीं चलाऊंगा, फिर साढ़े सात लाख रुपए का साइकिल उनको लेके भेजा गया। लेकिन वो जो एक कॉन्सेप्ट दिया जा रहा है ना कि अंदर बैठ के वो तो कुरान मजीद हिफ्ज़ कर रहे हैं, उसके बारे में ये बड़ी मुसद्दका रिपोर्ट है कि he is watching Netflix series.
Sir elite है तारड़ साहब, फिर pakistan की एलीट को अंदर साइकिल चाहिए, किसी को लंदन इलाज करवाने जाना है, किसी को साइकिल लेने है, कोई जो है वो अंदर बैठ के जो है उसको किसी के घर को ही जो है वो बना दिया जाता है।
<laughs>
तो फिर वो बात है, दो pakistan है, एक pakistan तो कोई नहीं है।
सब
आप
नहीं, वैसे चीमा साहब दुख की बात आज मैं कहूंगा कि कितने कैदियों के लिए उनके कमरों की दीवारें तुड़वाई जाती हैं। मेरे मोहतरम जज साहब ने बड़ी प्राइड के साथ कहा था, उन्होंने कहा था सिवाय स्विमिंग पूल के बाकी मैं हर चीज इमरान खान को दूंगा। मैं मेरी ये मेरे ये क्वेश्चन होगा, जज साहब इनका घर ही ਲੈ ਜਾਓ ਨਾਲ, ਇੱਥੇ ਜੇ ਬੈਠੇ ਬੋਰ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਘਰ ਲੈ ਜਾਓ, ਪਰਾਠੇ ਆਪ ਆਪਣੇ ਹੱਥ ਨਾਲ ਕੀਮੇ ਦੇ ਬਣਾ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ। और पहले जज साहब थे वो भी तो परेशान थे ना, कहते मर्सिडीज में आना चाहिए, जजों की एंट्रेंस से आए, इनका जेल का मेन्यू दिखाएं, तो ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਲੱਗਦਾ ਜੇ ਤੇ ਘਰ ਹੀ ਲੈ ਜਾਓ। लेकिन चीमा साहब दूसरी बात ये, आज मैं, मैं, मैं दुख के साथ कहूंगा, मैंने कल इस पे ट्वीट भी किया है, मैं शर्मिंदा हूं इस चीज पे, शर्मिंदा हूं, शर्मिंदा इस चीज पे चीमा साहब, पहले ही कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है आपकी, कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। इस वक्त आपकी नैब की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, दुनिया हंस रही सारी, जुडिशरी की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, इलेक्शन कमीशन की कोई क्रेडिबिलिटी नहीं। और अगर ये हालात अगर हैं, आपने क्रेडिबिलिटी लूज करने का अपना मंसूबा बना लिया है, आपने बारह हजार पासपोर्ट भी सऊदी अरेबिया बेच दिए, आपने क्रिकेट मैच भी बेच दिए सारे, तो इलेक्शन की एक्सरसाइज कराने की क्या जरूरत है? अब सारी दुनिया को तो पता चल चुका है कि अगला वजीर आजम नवाज शरीफ है, अब इलेक्शन कराने की क्या जरूरत है उस एक्सरसाइज की? हर बंदा हर टीवी स्टेशन के टीवी पर बैठ के हर जो आ, वो है उसका एनालिस्ट है वो ये कह रहा है कि next prime minister is Nawaz Sharif. वो कहते, कल मैं देख रहा था कि किस तरीके से नवाज शरीफ से अदालत में आए बशीर साहब के, के पास। चीमा साहब पहला रिकॉर्ड देखा जाए तो हमेशा अदालत में बशीर साहब के सामने पंद्रह बीस मिनट पहले नवाज शरीफ साहब पहुंचते थे। अब वो नथिया गली से आराम से सो के पराठे शराठे खा के आए तो लेट आए हैं, बशीर साहब बैठे रहे हैं, हंसते रहे, वो कहते बिस्मिल्लाह आ गए बिस्मिल्लाह। मैं हैरान यार, कुछ लोग दुनिया क्या देख रही होगी आपके जुडिशल
तारड़ साहब ये क्या चार्म है हमारे जजों को, ये इमरान खान क्यों इतना अच्छा लगता है, क्या इस ਇਹਦੇ 'ਚ ਕੀ ये?
ਨਹੀਂ ਚੀਮਾ ਸਾਹਿਬ ਉਹਦੇ ਵਾਲ ਬੜੇ ਸੋਹਣੇ ਨੇ, ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਦੌੜ ਲਾਉਂਦਾ ਸੀ ਨਾ, ਫਾਸਟ ਬਾਲਿੰਗ ਕਰਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਬੰਦੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ ਨੱਚਦਾ ਹੈ।
ਉਹ ਕਈਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਬੜਾ ਫੈਸੀਨੇਟ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੜਾ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਹੁੰਦਾ ਸੀ ਕਹਿੰਦੇ ਸਨ ਇਹ ਇਹ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਨੱਸਦਾ ਬਾਲ ਲੈ ਕੇ ਪਿੱਛੋਂ ਨਾ ਤੇ ਸਾਡੇ ਦਿਲ ਤੇ ਛੁਰੀਆਂ ਚੱਲਦੀਆਂ ਤੇ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਦੱਸ ਦੱਸ ਕੇ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਮਾ ਇਮਰਾਨ ਤੁਹਾਡਾ ਮਾਮਾ ਇਮਰਾਨ ਤੋਂ ਬੱਚੇ ਹੁਣ ਆਸ਼ਿਕ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਹੀ ਉਹਦੇ। ਹੁਣ ਉਹ ਲੌਂਡੇ ਲਪਾੜੇ ਹਾਇਰ ਕਰਕੇ ਕੋਈ ਸਾਡੀਆਂ ਏਜੰਸੀਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ੌਕ ਸੀ ਇਹਦੇ ਬਾਰੇ ਟਵੀਟ ਕਰਨੇ 40 40 30 30 ਹਜ਼ਾਰ ਤੇ ਹਾਇਰ ਕਰ ਲਏ ਮੁੰਡੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਸਵੇਰੇ ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੁਣਾਇਆ ਕਰੋ ਇਮਰਾਨ ਖਾਨ ਦੇ ਗੀਤ ਗਾਓ। ਉਹ
वो भी पता चला 900 मिलियन उधर खर्च कर दिया इमरान खान ने सारे वो जो पंद्रह पंद्रह हजार रुपए रखे थे इमरान खान की मीडिया कंपेन के ऊपर और वैसे कहता थे तारड़ साहब ये सारे एक जैसे ही नहीं है बातें करते हैं नवाज शरीफ आएगा तो बदल जाएगा इमरान खान आएगा वो भी अपनी मीडिया अपने आप को हीरो बनाने के चक्कर में उसने बंदे रखे हुए थे मीडिया को पैसे दे रहा था और कहते हैं हम ऐसे नहीं करेंगे ਸਾਨੂੰ ਹੀ बेवकूफ बना रहे
चीमा साहब मुझे दो पार्टियों का अफसोस है इनका क्या अफसोस होना है? कोई अफसोस नहीं ये तो प्रोफेशनल लोग ने पावर पॉलिटिक्स का हिस्सा ने। चीमा साहब अफसोस है जो इनको लेकर आते हैं उनका अफसोस है। और दूसरा आईएमएफ पे बड़ा अफसोस है उन्होंने भी ਅੱਖਾਂ ਤੇ ਅੰਨ੍ਹੇ ਨੇ ਯਾਰ ਕੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। जिस तरीके ਨਾਲ नवाज शरीफ साहब अगले दिन लैंड किया है जिस तरीके से इमरान खान पैसे को बेदरेग इस्तेमाल करता था जिस तरीके से इमरान खान ने जाने से पहले अपने एमएनएस को पैसे दिए तरक्याती मंसूबों के चक्कर में आईएमएफ वाले ਅੰਨ੍ਹੇ हैं ये पता अंधे हैं ये बिल्कुल। मैं कहता हूं मेरा खून और ब्लड सारा जा रहा है ब्लड और स्वेट जा रहा है। बल्कि मैं सोच रहा हूं आईएमएफ को लेटर लिखूं मैं ये कि यार तुम आंखों से अंधे हो चुके हो। तुम्हें कुछ नजर नहीं आता कि ये क्या हो रहा है pakistan के अंदर। अमेरिकन टैक्स पेयर का पैसा कहां जा रहा है? कुछ शर्म करो यार। उनका तो काम है वारदाती है छिहत्तर साल से वार डाल डाल रहे हैं वो तो। उन्होंने सारा दुबई लंदन खरीद लिया सारा। वो रहम करो अमेरिका के ऊपर यार। पैसे देते हो डॉलर हमारा ब्लड और स्वेट देते हो वही पलट के वापस आ जाता है दुबई और लंदन में। मुझे तो लग रहा है आईएमएफ वाले को कमीशन लेते हैं इनसे। मैं तो चीमा साहब I am planning to do some study Washington DC में आईएमएफ का ऑफिस दूर नहीं है मैं I know some people there. मुझे दुख होता है इस बात का बड़ा सख्त दुख होता है। अब देखें ना इमरान खान साहब ने क्या ट्विटरों के ऊपर वो सारी सारी कौम ट्विटरों पे लगा दी पैसा आईएमएफ के पीछे कर्जे इनसे लेते हैं। अब आगे फिर किस्त आने वाली सत्तर मिलियन सत्तर मिलियन किस्त सेवेंटी सेवन मिलियन की किस्त आ रही नवंबर में। वो मुझे तो लगता है जाते ही नहीं पैसे आईएमएफ के जो देते हैं इधर ही लंदन शंदन अमेरिका में रख लेते हैं ये सारे। पता नहीं लेकिन चीमा साहब दुख है और जो लाते हैं इनको मैं समझ ये नहीं आती कि वो वो भी नहीं देख रहे। और यार ये तो चलो सारे लुटेरे ने ब्रिटिश एजेंट ने आप तो कस्में खाते हो सारा दिन शहादत करनी दिया करना मुल्क ना वो ਫੜਦੇ क्यों नहीं इन्होंने यार तुम वो पहले बाजवा चीमा साहब मुझे ये बताएं इस वक्त सारा कुछ कहा जा रहा है कि इमरान खान ने ऐसे किया इमरान खान ऐसे और जो उनको लेकर आए थे वो किधर गए यार उनसे क्वेश्चन क्यों नहीं करते? उनके खिलाफ क्यों नहीं कोई कोई अकाउंटेबिलिटी होती? जो लेकर आए थे उनको वो किधर है आज सारे वो? चीमा साहब ये तो ज्यादती है ना मुल्क के साथ कि सिर्फ अकाउंटेबिलिटी करनी है तो इनकी करनी सिर्फ। वो किधर? मैं आज एक मेरा क्वेश्चन आज सारी जुडिशरी सरेंडर कर गई है। इन्होंने कहा जी सब झूठ है हमारे पास नैब ने कहा हमारे पास सबूत ही कोई नहीं नवाज शरीफ का तो नैब के खिलाफ केस क्यों नहीं बनता? वो जज जिन्होंने नवाज शरीफ को खज्जल जलील किया था उनको क्यों नहीं बुलाया जाता?
कि भी आपने इस बंदे के साथ बड़ी ज्यादती की थी, इसका करियर खराब कर दिया, बाहर आओ या आप, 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 आपके केस चलेगा। नैब वालों को जो कहते हैं आज हमारे पास प्रूफ नहीं है, तो वो पहले आपने केस क्यों बनाया, उनकी अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा? और ये सारी दुनिया देख रही है आपको, सारी दुनिया देख रही है, हर बंदा देख रहा है कि यार ये किस किस्म का मुल्क है, यार ये क्या ये चक्कर है। और यकीन कर लो अब तो अफगानिस्तान से भी नीचे लगना शुरू हो गए आप नजर आते हो उनसे भी वो, हालांकि वो उनकी स्टोरियां सुनो उनकी ठीक आ रही हैं खबरें बाहर, और लॉ एनफोर्समेंट भी ठीक है उनकी, सब कुछ ठीक, इकानमी डॉलर आपके सारे वो ले गए उठा के यहाँ से आपकी मर्जी से, आपको कमीशनें दे के सारी। लेकिन चीमा साहब वो अब पता नहीं है, कोई पता नहीं कोई कौन चला रहा है इस निजाम हस्ती को, कौन चला रहा है, कोई समझ नहीं।
<laughs> सर साहब ये बस ये एक ये मुअम्मा है, ये एक ऐसी चीज़ है जिसका आज तक किसी को नहीं पता चल सका कि कौन चला रहा है और ये पता भी नहीं चलना। और सियासतदान कहते हैं एस्टैब्लिशमेंट चला रही है, एस्टैब्लिशमेंट कहते हैं ब्यूरोक्रेसी चला रही है, ब्यूरोक्रेसी कहती है सानू पता कोई नहीं, हमें कॉल आती है। तो बस यही है pakistan, बस पता नहीं है ये, ये न्यूक्लियर वेपन और फौज ये हर चीज़ कैसे मेंटेन हो रही है। आ, वो तो आपको पता है, हमें तो पता ही नहीं चला था। वो तो जब न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी का जो ਅੱਧੀ ਕੁ कदीर खान साहब ने ਵੰਡ ਵੁੰਡ ਵੰਡ ਵੁੰਡ दी थी, तो मुझे किसी बंदे ने बताया, उसने कहा उसने कहा जब जनरल मुशर्रफ अमेरिकियों से मिल रहा था तो उसने कहा कि भाई न्यूक्लियर वेपन्स के हवाले से बात हुई, तो उसने कहा हमारे बड़े सिक्योर वेपन्स हैं। तो उन्होंने सब उसके सामने ना फाइल रखी और उसे कहा ए ਤੁਹਾਡਾ ए देखो इतनी देर पहले इतना इस बंदे ने ये चीज़ वहाँ फॉरवर्ड की है, ये वो फॉरवर्ड की है। तो मुशर्रफ जो है वो घबरा गया और उसको कहते हैं पसीना भी आ गया। तो ये है कि ये निज़ाम पता नहीं कैसे चल रहा है।